राजेश खन्ना ने जो सूपर स्टार्डम देखा वो नहीं किसी अन्येक्टर ने अभी तक देखा और नहीं शायद कभी कोई देख पाएगा लेकिन काका को लेकर ये बात भी मशूर रही कि ये स्टार्डम उन्हें मन की शांती नहीं दे पाया शराब और सिगरेट के साथ इस श्टार्डम के नशे ने भी राजेश खन्ना के करियर और नीजी जीवन को बरबादी किया तो आज के इस बेहदी दिल्चस्प वीडियो में हम आपसे साजा करेंगे वो किस्सा जब एक मशूर प्रोडियूसर ने सुपरस्टार राजेश खन्ना को गास खाने वाला शेयर के दिया तो फिर आप चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को पूरा देखते रहे वीवर साल 1972 में राजेश खन्ना की एक फिल्म आई थी दुश्मन जो की बॉक्स ओपिस पर भी सूपर हिट रही थी और इसे क्रिटिक्स ने भी खुब सरहा था दुश्मन फिल्म के गाने भी सूपर हिट रहे थे जिने आज भी काफी पसंद गिया जाता है फिल्म में राजेश खन्ना के लावा मिना कुमारी, मुम्ताज, कनहिया लाल, असिद सेन, अभी बटाचारे और अनवर हुसेन तथा के एन सिंग जैसे अभी नेता नजर आये थे और फिल्म के डाइरेक्टर थे दूलाल गुहा और फिल्म को प्रोड्यूस किया था प्रेम जी ने विवर सत्तर के दशक की शुरुआत में जब दुश्मन फिल्म रिलीज हुई तब राजेश खन्ना के सूपर अश्टारडम का दोर चल रहा था और हर एक प्रेडूसर राजेश खन्ना के साथ फिल्में बनाने को आतुर था लेकिन सत्तर का दशक खत्म होते होते राजेश खन्ना के सूपर श्टारडम का दोर भी खात्मे की कगार पर था क्योंकि हर जगे उन्हें लेट लतीब कहा जाने लगा था और उनकी कहीं फिल्में भी एक के बाद एक फ्लोप होती जा रही थी और उन्हें दिनों प्रोडूसर गुलशन राए जो की जोनी मेरा नाम दीवार तरिशूल विधाता त्रीदेव विश्वात्मा मोहरा और गुप्त जैसी कहीं सूपर हीट फिल्म में प्रोडूस कर चुके हैं उन्होंने राजेश खन्ना की वो 1972 में रिलीज हुई फिल्म दुश्मन के राइट्स खरीदे और लेट सेवन्टीज में इस फिल्म को री रिलीज किया और साथी फिल्म का जोरो शोरों से प्रचार प्रसार भी किया और इसी के चलते उन्होंने एक मेगजीन पर राजेश खन्ना को लेकर एक लाइन चपवाई जिसमें लिखा था कि वन से लोयन ओल्वेज लोयन लेकिन इस लाइन की भी खास बात ये हैं कि इसे गुल्शन राइने राजेश खन्ना का मजाक उड़ाने के लिए एक चुटक पुल्वे के तौर पर लिखाया था और राजेश खन्ना इसे सच समझ बेटे थे और ये सोचने लगे कि गुल्शन राइने रिप्रेजेंट करने वाले हैं और इसी के चलते राजेश खन्ना ने गुल्शन राइन को गर बुला कर डिनर भी करवाया लेकिन इन सब की बनक जब मीडिया को लगी और मीडिया ने इस बारे में जब गुल्षन राई से पोचा तो गुल्षन राई ने जो जवाब दिया उससे राजेश खन्ना की सारी आशाएं धराशाई हो गई। गुल्षन राई ने कहा कि मेगजीन में जो लिखा हैं वो तो एक चुटकला हैं क्योंकि राजेश खन्ना को रिप्रेजेंट करने से अच्छा हैं कि मैं संजेदत जैसे नए चेहरे को प्रेजेंट करूँ क्योंकि राजेश खन्ना जैसे चेहरे बार बार देकर पबलिक ठक उन्हें नए चेहरे चाहिए और रही बात शेर की तो राजेश करना शेर तो है लेकिन गास खाने वाला शेर क्योंकि आज राजेश करना उन लोगों के साथ काम कर रहा है जिन लोगों ने उसे कई फिल्मों से निकल वाया दरसल गुलशन राई ये सब इसलिए कह रहे थे क्योंकि राजेश करना उसमें रमेश तलवार की फिल्म जमाना में काम कर रहे थे और रमेश तलवार ने जमाना से जश्ट पहले यस चोपडा की फिल्म दूसरा आदमी डारेक्ट की थी जबकि यस चोपडा के साथ राजेश रजेश्खना के सम्मंद अच्छे नहीं थे क्योंकि येस चोपडा के प्रोडिक्शन की पहली फिल्म दाग बनाने में रजेश्खना ने येस चोपडा की बहुत मदद की थी और रजेश्खना को ये उम्मीद थी कि येस चोपडा की अगली फिल्म दीवार के हीरो वही लेकिन येश चोपडा ने दिवार के लिए अमिताब बच्चन को साइन कर लिया और दिवार के लिए राजेश खरना के स्थान पर अमिताब बच्चन को साइन करवाने के लिए राइटर जोड़ी सलीम जावेद ने येश चोपडा पर दबाओ बनाया था और मज़े की बात ये हैं कि जिस जमाना फिल्म में रजश खन्ना काम कर रहे थे उसके राइटर भी सलीम जावेद ही थे जिन्नोंने उन्हें दिवार से निकल वाया और साथी जमाना में रजेशकना के कोई श्टार थे रिशी कपूर और रिशी कपूर की वज़े से ही रजेशकना को समय कई फिल्मों से निकला गया था हादाकि जमाना फिल्म बाद में कई बार डिले हुई और शुटिंग शुरू होने से लगबग 6-7 साल बाद साल 1985 में रिलीज हो पाई जमाना एक जूबली हिट फिल्म साबित हुई थी व्यूवर आपके हिसाब से गुलशन राई ने राजेश खन्ना के लिए जो कहा वो सही था या गलत कमेंट कर हमें जरूर बताएं और इसे ही वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेर कर दीजिए और चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए धन्यवाद